Hello everyone, welcome back to the another lecture of unit 2। और यहाँ पर हम सीखने वाले हैं Solar Collectors और उसके टाइप्स के बारे में। तो इस लेक्चर को मैंने अपने दो पार्ट में डिवाइड किया है, जहां पर मैं आपको बताऊंगा इनिशियली Solar Collectors क्या होते हैं, फिर उसके बाद Flat Plate Collectors जो एक उसका टाइप है, इसकी Construction, वर्किंग, मटेरियल यूज्ड, साथ ही साथ performance, factor affecting the performance, advantages, disadvantages and applications. ये बहुत सारे पार्ट है जिसको मैंने दो पार्ट में तोड़ा है। तो इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं 1, 2 एंड 3 थिंग्स, ओके, एंड बाकी जो आगे वाला है इसके सेकंड पार्ट में, सो that एक लंबा लेक्चर ना हो। तो सबसे पहले आपको मैं याद दिला दूं, मैंने सोलर थर्मल एनर्जी के बारे में जब बताया था तो यहां पर आप solar thermal, that means so sun की जो हीट एनर्जी है उसको हमें स्टोर करना है, ना कि हम फोटोवोल्टाइक सेल की यहाँ बात कर रहे हैं जहां पर डायरेक्टली हम उसको इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर लेते हैं। ये भी एक तरीके का डायरेक्ट मेथड है। मैं आपको एग्जाम्पल के लिए याद दिला दूं, आपको मैंने सोलर कुकर का एग्जाम्पल बताया था जहां पर हम डायरेक्ट सन की जो इंफ्रारेड रेडिएशंस हैं उनको हम एक्टिव मोड के अंदर यूटिलाइज कर लेते हैं, that means direct utilisation. तो अब आपको बता दूं यहाँ फिर दोबारा से कि हम दो टेक्निक से अलग-अलग सोलर एनर्जी को डायरेक्टली यूटिलाइज कर सकते हैं, सोलर थर्मल या फिर सोलर फोटोवोल्टाइक, जो मैंने अभी आपको बताया। अगर हम बात करें केवल सोलर थर्मल सिस्टम के बारे में, तो यहाँ पर हम उसको या तो हीट इन एयर या फिर उसको हम फ्लूइड को गर्म करने के लिए, तो दो तरीके से हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑब्वियस सी बात है, जहां पर हमारे कोल्ड क्लाइमेट के केस के अंदर वहां पर एफिशिएंसी हमारे इस टाइप के डिवाइसेस की कम होगी। इस तरीके के डिवाइस को हम गर्म पानी करने के लिए, वॉशिंग के लिए या क्लीनिंग के लिए, डोमेस्टिक यूज के लिए, इंडस्ट्रियल नीड्स के लिए, बहुत सारी चीजों के लिए इस्तेमाल करते हैं। और यहां तक एक सर्वे भी किया गया जहां पर यह बताया गया कि 24% के अराउंड जितना भी यूटिलाइजेशन ऑफ थर्मल हीट है वो up till the moderate temperature होता है। मतलब हम हाई टेम्परेचर पर ज्यादा इंडस्ट्रियल और हाउस होल्ड दोनों ही जगह पर नहीं जाते हैं, मोस्टली मॉडरेट टेम्परेचर तक रहते हैं, that means up to 150 degree Celsius. Okay, so इस तरीके की थर्मल Applications हमारी बहुत ज्यादा है। तो क्यों ना हम अपने ऐसे डिवाइस को जहां मॉडरेट टेम्परेचर तक हीट किया जा सकता है और बिना किसी इलेक्ट्रिसिटी के, बिना किसी ऐसे सोर्स को इस्तेमाल करते हुए जहां पर हम नॉन रिन्यूएबल सोर्स को इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यहां पर हम पानी को अपने 180 डिग्री सेल्सियस तक किसी फ्लूइड को, किसी एटमॉस्फेयर को गर्म कर सकते हैं by the use of solar energy, and those device are called as the solar collectors. तो अगर मैं Solar Collectors की बात करूं तो Solar Collector क्या होते हैं, उनको कलेक्ट करने के, स्टोर करने के और ट्रांसफर करने के, किसको, सोलर थर्मल एनर्जी को।
साथ ही साथ ये कन्वर्ट करते हैं यूजेबल फॉर्म के अंदर, मतलब जो हमारी सोलर रेडिएशन है नॉन यूजेबल फॉर्म को यूजेबल फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करते हैं। इनको हम हीट एक्सचेंजर के नाम से भी जानते हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि या तो लिक्विड और एयर दोनों ही चीजों को गर्म करने के काम आते हैं ये हमारे Solar Collectors. दो टाइप के Solar Collectors होते हैं, Flat Plate Collectors and concentrating collectors. Basically मैं आपको यहां पर बता दूं कि कलेक्टर्स तो सोलर Flat Plate कहें या हम कंसंट्रेटिंग कहें, उसके अंदर जो डिवाइसेस यूज होते हैं वो तो एक ही जैसे होते हैं। बट फॉर एग्जाम्पल आप सोलर कुकर का ले तो वहां पर आपका फ्लैट एरिया होता है, तो क्यों ना हम ऐसा कुछ करें कि फ्लैट एरिया के अंदर क्या है, हमारी ज्यादा हीट क्या हो जाती है, रिफ्लेक्ट हो सकती है। तो क्यों ना हम ऐसा करें कि हमारी सारी हीट यूटिलाइज हो जाए। तो कुछ जैसे हम कॉन्केव मिरर या कॉन्वेक्स मिरर टाइप की चीजें इस्तेमाल करें और उसको कंसंट्रेट करें। बेसिकली इस टेक्निक को हम कंसंट्रेशन और फोकसिंग ऑफ Solar Collectors बोलते हैं। और इसको हमने केवल एक टाइप दे दिया, तो क्वेश्चंस को किसी भी तरीके से घुमा के पूछा जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे कहूं कि how will you focus the solar radiations, तो उसके अंदर आप कंसंट्रेटिंग कलेक्टर के बारे में ही बताने वाले हो। तो याद रखिएगा ये चीज जो कि हम अपने इस लेक्चर के बाद जो लेक्चर आएगा उसके अंदर पढ़ने वाले हैं। तो Flat Plate Collectors, Flat Plate Collector जिसको हम नॉन कंसंट्रेटिंग टाइप कलेक्टर्स बोलते हैं, जो 100 डिग्री सेल्सियस या नीचे के अराउंड पानी को आपके या एयर को गर्म कर सकता है। मोस्टली सुटेबल होता है लिक्विड हीटिंग के लिए और एयर हीटिंग के लिए इसको कम इस्तेमाल किया जाता है। लिक्विड हीटिंग कलेक्टर्स को हम ऑफनली हीट, वाटर हीटर्स भी बोलते हैं, वाटर हीटर्स सिंपल। तो इन वाटर हीटर्स को इस्तेमाल करा जाता है जनरली जितने भी फ्लूइड्स हैं, घर में इस्तेमाल होने वाला पानी डोमेस्टिक यूज के लिए, इंडस्ट्रियल वाटर या फ्लूइड हीटिंग के लिए इस्तेमाल होता है। जबकि अगर एयर हीटिंग की बात करें तो उसे हम एग्रीकल्चरल ड्राइंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, मतलब क्रॉप्स को सुखाने के लिए भी, ग्रीन हाउस इफेक्ट्स के लिए फार्मिंग भी हम इससे करते हैं। तो उसके अलग-अलग अगर पार्ट्स की बात करें तो यहाँ पर चार पार्ट्स उसके मेन हैं, जो है इंसुलेटेड बॉक्स, ट्रांसपेरेंट कवर। आप अपने सोलर कुकर को याद करें तो यही सारी वो चीजें हैं, एब्जॉर्बर प्लेट और ट्यूब्स। तो इसका अगर Construction देखें तो ये कुछ Construction है। तो यहाँ आप देखें तो ऊपर यहाँ पर एक इंसुलेटेड बॉक्स लिया जिसको हम थर्मल इंसुलेशन यहाँ पर बोल रहे हैं। इसको एक ग्लास शीट से हमने कवर किया, उसके नीचे।